उत्य प्रदेश मेरट में इंटरनेशनल ड्रग माफिया तस्लीम की दो करोड से धिक कीमत की अवैद संपत्ति को मेरट फुलस ने शनिवार को जब्त कर लिया है मेरट पुलस ने ड्रग का वैद कारोबार करने वाले माफिया हाजी तस्लीम की महताब सीनेमा के पास मचेरान में बनी तीन दुकानों को कुर्क कर लिया है इन दुकानों में तस्लीम अपने परिजनों के साथ मिलकर ड्रग का अवैद कारोबार चला रहा था इससे पहले भी पुलिस ड्रग माफिया की तीन करोड की संपत्ती पूर में सीज कर चुकी है कुल पांच करोड की अवैद संपत्ती को अब तक सीज किया जा चुका है तस्लीम का बेटा बीवी दामाद भी ड्रग के अवैद धन्दे में शामिल है इनकी भी पुलिस जांच कर रही है, साथ ही तस्लीम की दूसरी संपत्यों की भी जांच कर रही है एसवी केंट चंदरकांत मीना भारी पुलिस बल के साथ महताब इलाकी में पहुंचे यहां मचिरान में माफिया तस्लीम की तीन अवैद दुकानों पर चोधाए के तहट कुरकी का एक्शन लिया गया पुलिस ने मुनादी कराकर लोगों को संपत्ती कुरकी की सूशना दी एस संपत्ती की खरीद फरोक्त पर रोक लगा दी है इसके बाद दुकानों के ताले तोड़कर तलाशी गई दुकानों में पुलस को दवाई मिली है संपत्ती कुरकी की कारवाही करते वे पुलस ने दुकानों पर सारवजनिक नोटस लिखा कर इन्हें सीज कर दिया इसके लिए जो है संपर किया जारा समद दिवाग से जानकरी ली जा रही है सर जो तसलीम है उसके साथ-साथ के कितने परिजन अभी जेल में है क्योंकि सब लोग संलिप थे लोग रेले रोड प्लिस ने जेल भेजा इनके पुत्र इनकी बीवी और इनके दामाद है वो सब संलिप है कुछ जो है इनमें जवानात पर बाहर आ गए है तो उन पर भी नज़र रखी जा रही है कि पर से उसकार्याव कर रहे हैं अगर कहीं भी उनकी संपत्ति के लावा कोई और संपत्ति है तो स्लीम की अभी उ जो भी इनके साथ में संलिप रहे हैं अभी जो है यह सूचना मिली है कि जेल में रहते हो भी यह अपना काम ज़ुगों है जारी रखे होए हैं तो कि इनके माद्दम से साथ इसा काम चल रहा है उस पर पुलिस काम करते हैं थी यह तेंक्यू